दल्दली देवी का रहस में ही दल्दल पानी पीते ही होती हैं सारी बिमारिया दूर ने संतानों की भड़ती हैं जोलिया दूर दूर से शीश जुगाने आते हैं श्वधालू नमस्कार दोस्तों माताराने के चमतकारों के बारे में तो हर कोई जानता है लेकिन आज हम जिस चमतकार से आपको रूबरू करवाने जा रहे हैं वो बेहदी चौकाने वाला है दरसल हम बात कर रहे हैं मध्यो प्रदेश के मंडला जिले की जहां एक ऐसा दलदल इस्थान है जो साल भर नहीं सूख था फिर चाहेज जितनी गर्मी पड़ जाए यहां हमेशा दलदल बना ही रहता है ऐसी मान्यता है कि यहां दलदल का जल पीने से बड़ी से बड़ी बिमारीों से निजात मिलती है और यहां दलदली देवी का पूजन स्थल है जहां दूर दूर से श्रधालू यहां आते हैं और अपनी मान्यता करते हैं वहीं इस प्रसिद्ध स्थान की मान्यता है कि यहां निस संतानों की जूली बढ़ती है जिसको लेकर यहां के पुजारी श्रधालूं से पूजन करवाते हैं जिसको लेकर यहां पर पूजे निस्थल पर जूला बांधा गया है जहां शद्धालू अपनी मान्यता को लेकर दल्दली माता की पूजा कर संतान की प्राप्ति के लिए प्राथना करते हैं शद्धालू अपनी मान्यता पूरी होने के बाद अपने बच्चों को लेकर यहां पहुचते हैं और उनका मुंडन करवाते हैं शद्धी पीठ है और यहां पे मनो कामना पूर्ण होती है इस थल के बारे में यहां अगर संतान ना होती हो उन जो जोड़े रहते हो यहां पे आते हैं मातरानी से कित्वाब इंको मिलती हैं इसी आस्ता के साथ हम लोग भी आये हैं दोनों कि मातरानी हम लोगों को भी आशिरवाद दे और हमारा भी परिवार बड़ा हो सके मातरानी कितनी माननेताईएं चलती हैं यहां कि मा के सामने प्राद्ना करी इनके सामने मा से बताया जाता है कि लगबग 50 वर्षों से इस इस इस्थान में ये दलदल है जो किसी भी मौसम हो लेकिन इसका असर दलदल वाले इस्थान पर नहीं पड़ता यहां पाँच दिनों का मेला बड़े ही भव्य रूप से लगता है जोहां पर दूर दूर से व्यापारी जूले और सरकसादी के विवसाई यहां विवसाई करने के लिए आते हैं इस मेले की शुरुवाद दिसंबर माहा की पूर्णिमा से होती है यह मेला पाँच दिनों तक चलता है लेकिन इस वर्ष साशन की ओर से मेले के लिए स्वीकरती प्रदान नहीं की गई है और दलदली मेले में कोरुना का ग्रहन लग गया तो वहीं शुधालू अपने स्वयम की सुरक्षा और आस्था विश्वास के साथ दलदली माता का इस्थान पर पूजा अर्चना के लिए पहुँचते हैं